सातवें चरण के शिक्षक नियोजन में बड़ा बदलाव की तैयारी, अब नहीं होगा कोई लिखित परीक्षा और इंटरव्यू। Bihar में सातवें चरण के शिक्षक बहाली को लेकर अब नई नियमावली बनाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग ने अब यह निर्णय लिया है कि विभिन्न वर्गों के ढाई लाख से अधिक शिक्षकों के रिक्त पदों पर इस बार पंचायती राज संस्थाएँ बहाली नहीं करेगी, बल्कि इसको लेकर जिला स्तर पर केंद्रीकृत इकाई गठित की जाएगी। आपको बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार यह केंद्रीकृत इकाई शिक्षक पद के लिए अनुशंसित अभ्यर्थियों की न केवल जिला स्तर पर काउंसलिंग करेगी, बल्कि उन्हें नियुक्ति पत्र भी बांटेगी। इसके साथ ही अब पंचायत स्तर से लेकर प्रखंड और नगरीय निकायों के दायरे में आने वाले सभी चयनित शिक्षकों को नियुक्ति पत्र जिला मुख्यालय से ही बांट दिए जाएँगे। इसके अलावा सातवें चरण में शिक्षक के चयन के लिए कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी, साक्षात्कार की भी नहीं होगी। हालाँकि चयन करने वाली एजेंसी के तीन विकल्प सुझाए गए हैं। इसके लिए Bihar लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग और Bihar तकनीकी सेवा आयोग में से किसी एक एजेंसी का चयन किया जाना है। सातवें चरण में शिक्षकों की कैटेगरी वही रखी गई है। एक बार फिर से आपको बताते चले कि अब सातवें चरण के शिक्षक नियोजन में जो है वो अब बड़ा बदलाव करने का तैयारी किया जा रहा है। बता दें आपको कि अब शायद नहीं होगी कोई भी लिखित परीक्षा और इंटरव्यू। Bihar में सातवें चरण के शिक्षक बहाली को लेकर अब नई नियम बनने की तैयारी शुरू कर दी गई है। शिक्षा विभाग ने अब ये निर्णय लिया है कि विभिन्न वर्गों के ढाई लाख से अधिक शिक्षकों के रिक्त पदों पर इस बार पंचायती राज संस्थाएँ बहाली नहीं करेगी, बल्कि इसको लेकर जिला स्तर पर केंद्रीकृत इकाई गठित की जाएगी। आपको बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार यह केंद्रीकृत इकाई शिक्षक पद के लिए अनुशंसित अभ्यर्थियों की न केवल जिला स्तर पर काउंसलिंग करेगी, बल्कि उन्हें नियुक्ति पत्र भी बांटेगी। हालाँकि इसके साथ ही अब पंचायत स्तर से लेकर प्रखंड और नागरीय निकायों के दायरे में आने वाले सभी चयनित शिक्षकों को नियुक्ति पत्र जिला मुख्यालय से ही बांट दिए जाएँगे। इसके अलावा सातवें चरण में शिक्षकों के चयन के लिए कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी, साक्षात्कार भी नहीं होगा। हालाँकि चयन करने वाले एजेंसी के तीन विकल्प सुझाए गए हैं। इसके लिए Bihar लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग और Bihar तकनीकी सेवा आयोग में किसी एक एजेंसी का चयन किया जाना है। सातवें चरण में शिक्षक कैटेगरी वही रखी गई है। ऐसे ही तमाम खबरों के साथ देखते रहे NBC24।